ये है Honor MagicBook X16, इसमें Intel Core i5 twelfth generation processor use किया गया है। चलिए इसे चेक करते हैं, देखते रहिए। तो ये जो प्रोडक्ट है ये इस प्रकार की बॉक्स पैकिंग में आया था। तो बॉक्स में ये कुछ बुकलेट्स हैं, ये है laptop, type C to type C cable दिया हुआ है और ये 65 वॉट का अडेप्टर जो कि फ़ोन अडेप्टर की तरह दिखता है, ये भी बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। तो इस laptop की जो बिल्ड और फिनिशिंग है बहुत ही बढ़िया है। इसका जो वज़न है ये है 1.7 केजीज़। आसानी से आप ये जो laptop है इसे कहीं पर भी ले जा सकेंगे। ऑन द मूव काम करने के लिए भी ये काफ़ी बढ़िया है। इसमें प्रीमियम एल्यूमिनियम मेटल यूज़ किया गया है। जो फिनिशिंग है ये बहुत ही बढ़िया है। इसका जो लिड है ये ऐसा दिखता है। Honor का ब्रांडिंग यहाँ पे दिया हुआ है और नीचे से इस प्रकार का दिखता है। यहाँ पे देख सकते हैं कि कूलिंग वेंट्स दिया हुआ है। ये है रबर पैडिंग और यहाँ पर स्पीकर्स है। ये laptop इतना ज़्यादा स्लिम तो नहीं है, लेकिन ट्रैवलिंग के हिसाब से काफ़ी अच्छा है। इस laptop के राइट हैंड साइड पर कॉम्बो ऑडियो जैक दिया हुआ है और यूएसबी पोर्ट है और laptop के लेफ्ट हैंड साइड पर एक और यूएसबी पोर्ट है और एचडीएमआई पोर्ट दिया हुआ है। तो इस laptop का इंस्टॉलेशन मैंने कर दिया है। इसमें जो हिंज मैकेनिज्म यूज़ किया गया है ये भी काफ़ी अच्छा है। स्क्रीन 16 इंचेस का है, बड़ा डिस्प्ले आपको मिलता है, फुल एच डी रेजोल्यूशन के साथ में आता है। और अगर आप यहाँ पर डिस्प्ले सेटिंग्स में जाएंगे तो ये maximum 60 hertz refresh rate support करता है। इसमें एट जी बी रैम है और five hundred and twelve G B S S D है। दो पार्टीशंस किया हुआ है, एक पार्टीशन में विंडोज़ इंस्टॉल्ड है और दूसरे पार्टीशन डी पार्टीशन में आप आपका जो डेटा है उसे स्टोर कर सकते हैं। ये विंडोज़ 11 होम एडिशन रन कर रहा है out of the box. H D cameras के साथ में आता है जो कि लिड पर दिया हुआ है। कीबोर्ड का साइज़ काफ़ी अच्छा है, देख सकते हैं कि न्यूमरिक पैड भी यहाँ पर दिया हुआ है। ज़्यादा करके लैपटॉप्स में आपको ये जो न्यूमरिक पैड है ये नहीं मिलता है, लेकिन क्योंकि ये 16 इंचेस के डिस्प्ले के साथ में आता है, ज़्यादा स्पेस मिल रहा है, तो जो स्पेस है उसे कीबोर्ड के लिए भी एफिशिएंटली यूज़ किया गया है। फुल फ्लेज्ड कीबोर्ड है। की प्रेस और ट्रैवल डिस्टेंस काफ़ी अच्छा है। आपको काफ़ी बढ़िया टाइपिंग एक्सपीरियंस इस पर मिलने वाला है। ये ऑफिस वर्क के लिए या फिर स्टूडेंट्स के लिए अगर आप ये laptop खरीदना चाहते हैं उसके लिए भी ये काफ़ी अच्छा है। और डिस्प्ले की क्वालिटी एज वेल एज जो साउंड क्वालिटी है काफ़ी अच्छी है। ये full H D I P S anti glare display है। इस laptop की बेस्ट चीज़ मुझे ये लगी कि यहाँ पर ये देखिए, ये प्री इंस्टॉल्ड ऐप आया हुआ है Honor पीसी मैनेजर, जहाँ पर आपको इस laptop के बारे में सारी जानकारी मिल जाती है। प्लस ये कुछ ऑप्टिमाइजेशन फीचर्स के साथ में भी आता है। फॉर एग्जांपल अगर आप हार्डवेयर इंफॉर्मेशन में जाएंगे तो यहाँ पर आपको डिटेल्स में ये जो हार्डवेयर यूज़ किया गया है इस laptop में उसके बारे में जानकारी मिल जाएगी। ये देखिए काफ़ी डिटेल्स में इंफॉर्मेशन दिया हुआ है। और अगर आपको सिस्टम को ऑप्टिमाइज़ करना है तो वो भी यहाँ पर दिया हुआ है।
ए आई ऑडियो का भी ऑप्शन दिया हुआ है। जो माइक्रोफोन पिकअप है वो आपको कैसा चाहिए यहाँ पर आप डिफाइन कर सकते हैं ताकि जो क्वालिटी है माइक्रोफोन की वो काफ़ी हद तक इम्प्रूव हो। और जो स्पीकर है उसके मोड्स भी दिया हुआ है, डायनामिक मूवी, डिपेंड करता है कि आप क्या कर रहे हैं इस laptop पर, अकॉर्डिंगली आप ये जो मोड्स है उसे सिलेक्ट कर सकते हैं। और honor शेयर करके भी ऑप्शन दिया हुआ है। ये बेसिकली आपका जो नियर बाई डिवाइसेस है उसके साथ में ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो सकता है। ऑफ कोर्स आपको इनिशियली हो सकता है कि कुछ सेटअप करना पड़े। और मल्टी स्क्रीन कोलैबोरेशन का भी ऑप्शन इसमें दिया हुआ है। फ़ोन के साथ में या फिर टीवी के साथ में आप जो कंटेंट है वो शेयर कर सकते हैं या फिर प्रोजेक्ट कर सकते हैं। जहाँ तक परफॉर्मेंस का सवाल है उससे भी मैं काफ़ी इंप्रेस्ड हूँ। ये देखिए, ये है पी सी मार्क टेन स्कोर और ये देखिए नीचे की तरफ इसमें आई फाइव प्रोसेसर यूज़ किया गया है इंटेल कोर और ट्वेल्थ जनरेशन है और इंटीग्रेटेड UHD Graphics है इंटेल का। और ये देखिए, ये स्कोर मुझे मिला हुआ है फाइव थाउजेंड के आसपास, जो कि काफ़ी अच्छा है। और जो वीडियो एडिटिंग स्कोर है ये भी काफ़ी अच्छा है, five thousand five hundred and fifty two। तो इस पर आप डेफिनेटली फोर के वीडियोज़ एडिट कर पाएंगे। इस laptop पर कुछ हद तक आप गेम्स खेल पाएंगे, लेकिन ये गेमिंग यूज़ के लिए नहीं बना हुआ है। ट्रैक पैड का साइज़ भी काफ़ी अच्छा है और ये काफ़ी रिस्पॉन्सिव भी है। और ये जो कीज़ है ये बैकलाइट कीज़ है। ये देखिए, जो बैकलाइट है ये ऑन हो गया है। आप जो इंटेंसिटी है उसे चेंज कर सकते हैं या फिर जो बैकलाइट है इसे ऑफ भी कर सकते हैं। ये देखिए, मैं आपको फिर से करके बताता हूँ। अब जो बैकलाइट है ये ऑन हो गया है और अब मैं जो बैकलाइट है इसे ऑफ करता हूँ। ये लीजिए, अब ये ऑफ हो गया है। ये जो लिड है ये देखिए, ये इतना तक ही खुलता है। इस laptop की एक और यूनिक चीज़ ये है कि ये फिंगरप्रिंट सेंसर के साथ में आता है, तो उसे मैंने ऑलरेडी सेटअप कर दिया है। ये जो पावर बटन है इसके ऊपर ही फिंगरप्रिंट सेंसर दिया हुआ है और ये काफ़ी बढ़िया तरीके से काम कर रहा है। ये देखिए, मैं आपको फिर से बताता हूँ। लिड को मैंने क्लोज़ किया है, अब लिड को मैंने फिर से ओपन किया है, ये लॉक हो गया है और फिंगरप्रिंट ये देखिए इमीडिएटली अनलॉक हो चुका है। तो ये बायोमेट्रिक सिक्योरिटी सिस्टम इसमें जो पावर बटन है उस पर दिया हुआ है। battery life की अगर बात करें तो आपको तकरीबन अप टू ट्वेल्व आवर्स का battery life मिल सकता है। तो दोस्तों, ये है Honor MagicBook X16, बड़े डिस्प्ले के साथ में आता है। परफॉर्मेंस इसका काफ़ी अच्छा है, जैसे कि मैंने कहा स्टूडेंट्स के लिए और फिर वर्क फ्रॉम होम के लिए ये काफ़ी बढ़िया है। अगर आप वीडियो एडिटिंग करते हैं तो उसके लिए भी ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। इसका जो प्राइसिंग है ये है तकरीबन fifty thousand nine hundred and ninety rupees के आसपास। अब जब कभी कोई laptop खरीदता है तो मैं यूजुअली उन लोगों को सजेस्ट करता हूँ कि एटलीस्ट आई फाइव के लिए जाइए। ये आई फाइव पावर्ड है, अच्छा ऑप्शन है। लेकिन अगर आपका बजट कम है तो आप आई थ्री के लिए जा सकते हैं। लेकिन जैसे कि मैंने कहा आई फाइव एक बेहतर ऑप्शन है, एंट्री लेवल ऑप्शन है। आई फाइव पर आपको काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस मिल जाएगा और लॉन्ग टर्म यूज़ के लिए भी आई फाइव काफ़ी अच्छा रहेगा। ऑफकोर्स अगर आपके पास ज़्यादा बजट है तो आप आई सेवन के लिए जा सकते हैं या फिर जो लेटेस्ट हार्डवेयर मार्केट में अवेलेबल है उसके लिए जा सकते हैं। ये जो लैपटॉप्स होते हैं ये लॉन्ग टर्म के लिए हम खरीदते हैं, तो बेहतर होगा कि आप जितना ज़्यादा पावरफुल अफोर्ड कर सकते हैं आज के तारीख में उसके लिए जाइए, ताकि आगे चल के आपको कभी ऐसा महसूस ना हो कि आपने जो laptop खरीदा है ये उस समय उतना पावरफुल नहीं है। तो ये एक बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है, बढ़िया प्राइसिंग के साथ में आता है। लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, देखते रहिए।